Hello everyone, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत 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 अच्छे होंगे। मैं हूं श्रेया झा, मैं आप सभी का welcome करती हूं हम सबके favourite YouTube channel JR college पे। ओके, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, हमारा यलगार बैच लॉन्च हो चुका है। उसकी इकोनॉमिक्स की फर्स्ट चैप्टर के एक फर्स्ट लेक्चर थोड़े से व्यूज के साथ आप लोगों के सामने गया होगा, ठीक है। ये नेक्स्ट लेक्चर है आप लोगों का, ठीक है। इसमें हम लोग फर्स्ट लेक्चर में मैंने बहुत सारे पॉइंट्स कवर किए हैं, ठीक है, और बहुत अच्छे तरीके से कवर किए। आप लोग डायरेक्ट ये वीडियो मत देखिएगा, ठीक है, पहले जाके फर्स्ट वीडियो देखिएगा, ठीक है। इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स। माइक्रो इकोनॉमिक्स मतलब क्या? लार्ज एग्रीगेट्स, ठीक है। कोई भी बड़ी पैमाने पे नेशनल इनकम, ठीक है, हमारा जो नेशनल इनकम है, ठीक है, हमारे नेशनल इनकम को स्टडी करना, नेशनल लेवल पे जाके स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स को ग्रीक वर्ड में माइक्रोस कहा गया, क्या है? माइक्रोस कहा गया है, ठीक है, which mean large aggregate. मैंने आपको बोला लार्ज एग्रीगेट्स, ठीक है। Micro economic study aggregate of total employment, ठीक है, total employment, total consumer, total saving, total employment, ठीक है, aggregate of demand and aggregate of supply, general price level, ठीक है। ये सब पे जो नेशनल लेवल पे जो भी चीजें होगी इसको स्टडी कौन करेगा? माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स को एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स भी कहा गया है, ठीक है। ये क्या करता है? ये एक चीजों को स्टडी करता है क्या बच्चों? नहीं, वो क्या करता है? पूरे होल लेवल पे जाके क्या करता है? स्टडी करता है, ठीक है। वो इंडिविजुअल यूनिट नहीं है, वो क्या करता है? एक बड़े पैमाने पे जाके वो क्या करता है? चीजों को स्टडी करता है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, हमारे देश का नेशनल इनकम, ठीक है, हमारे देश का नेशनल इनकम को स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। एक एम्प्लॉयमेंट को स्टडी करना क्या बच्चों? नहीं, पूरे नेशनल लेवल पे जितने एम्प्लॉयमेंट है उसको लेके स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। टोटल इन्वेस्टमेंट, ठीक है, एक जन का इन्वेस्टमेंट स्टडी करना क्या बच्चों? बिल्कुल नहीं, ठीक है। नेशनल लेवल पे जितने भी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं उन सबको साथ में लेके स्टडी करना is known as micro economics. मतलब क्या? फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, एक ट्री को स्टडी करना क्या? बिल्कुल नहीं, पूरे फॉरेस्ट को स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल मेरी फैमिली है, ठीक है, मुझे स्टडी करना क्या? नहीं, मेरी पूरी फैमिली को लेकर स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। अभी किसी स्टेट को, एक स्टेट को स्टडी करना क्या? नहीं, पूरे जितने भी हमारे कंट्री में जितने भी स्टेट है उन सबको साथ में लेके स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। I hope कि मैं जो आप लोगों को कॉन्सेप्ट बता रही हूँ वो आप लोगों को बहुत अच्छे वे में क्लियर हुई होगी, ठीक है। Next, scope of micro economics, ठीक है, हर चीज के कुछ ऐसे बेसिक है या कुछ ऐसे स्कोप्स है जो कि जरूरी है, ठीक है। Theory of income and employment. अच्छा बच्चों, हमारे देश का इनकम बढ़ेगा तभी तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, नेशनल इनकम बढ़ेगा तो क्या होगा?
आउटपुट बढ़ेगा, आउटपुट बढ़ेगा तो क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, और प्रोडक्शन बढ़ेगा तो क्या होगा बच्चों, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा, ठीक है। ये क्या होता है, ये तीनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं। ये जो तीनों चारों चीज मैंने आप लोगों को बताया, ये क्या एक दूसरे से रिलेट करते हैं, ठीक है, एक दूसरे पे डिपेंडेबल है, ठीक है। ये तीनों चीज क्या बोलते हैं, जैसे ही इनकम बढ़ा वैसे ही आउटपुट बढ़ेगा, और जब आउटपुट बढ़ेगा तो क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, और जब प्रोडक्शन बढ़ेगा तो क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट के डिमांड्स क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। और theory of income and employment को थ्योरी ऑफ कंजम्पशन और थ्योरी ऑफ इन्वेस्टमेंट भी कहा गया है, जो कि हमारे बिजनेस साइकिल के लिए क्या है, बहुत अच्छा है, ठीक है। Next, theory of general price level and inflation. क्या होता है बच्चों, हमारे मार्केट, अभी कोई भी चीज का अभी समझो एक कमोडिटी है, ठीक है, उसकी प्राइस क्या है वो मार्केट में बहुत बढ़ गई है, ठीक है, क्या हो गई है, बहुत बढ़ गई है, तो क्या हो गया हमारे मार्केट में इन्फ्लेशन हो गया है, ठीक है, इन्फ्लेशन हो गया है। तो क्या होगा बच्चों, किसी भी चीज का मार्केट में डिमांड अचानक से बढ़ गया तो क्या होगा, इन्फ्लेशन होगा, ठीक है, और घट गया तो डिफ्लेशन होगा, ठीक है। मतलब क्या, हमारे नेशन में या हमारे नेशनल लेवल पे क्या इनकम हो रहा है, क्या इन्वेस्टमेंट हो रहा है, क्या किस चीज की प्रोडक्ट की प्राइस क्या है, उसके बेसिस पे क्या रहता है, इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन। ये जो रहता है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे माइक्रो इकोनॉमिक्स में, हमें बताती है कि हमारा इकोनॉमिक्स कितना फ्लक्चुएट कर रहा है, कितना अप एंड डाउन कर रहा है, ठीक है। मार्केट में क्या होता है, कभी अप्स एंड डाउन्स होते रहते हैं। मार्केट हमेशा एक जैसा चलता है क्या, एकदम मजबूत चलता है क्या? मजबूत कब चलेगा, जब प्राइस और डिमांड बराबर रहेंगे, पर अभी ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। मार्केट में क्या होगा, इन्फ्लेशन कभी होगा जब प्राइस ऑफ कमोडिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, मार्केट जैसे ये इन्फ्लेशन डिफ्लेशन, ठीक है, क्या फ्लक्चुएट होता रहता है, ठीक है, क्यों? प्राइस ऑफ कमोडिटी की वजह से। कभी किसी चीज का प्राइस बढ़ जाता है, कभी किसी का प्राइस घट जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अभी कोई भी प्रोडक्ट है, ठीक है, उसका प्राइस क्या हो गया, अचानक से बढ़ गया, क्या होगा मार्केट में, इन्फ्लेशन होगा, ठीक है, और अगर कम हो गया तो क्या होगा, डिफ्लेशन होगा, ठीक है। मतलब क्या बच्चों, एक जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है, उस माइक्रो इकोनॉमिक हमें बोलता है कि तुम जो भी इन्फ्लेशन डिफ्लेशन को स्टडी करते हो उसके लिए क्या एक स्कोप, ठीक है, क्या theory of general price level क्या होता है, इन्फ्लेशन। यह क्या करता है, हमको हेल्प करता है किसके लिए, माइक्रो लेवल पे जितने भी हमारी कंट्री अप एंड डाउन हो रही है उसको देखने के लिए, उसको समझने के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए, ठीक है। Theory of economic growth and development. Economic growth मतलब क्या बच्चों, इनकम बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा, सॉरी इनकम बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ठीक है। इकोनॉमिक ग्रोथ मतलब क्या, हमारा इनकम बहुत बढ़ गया है तो क्या होगा, हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ, हमारी कंट्री की जो इकोनॉमिक है वो ग्रोथ कर रही है। पर डेवलपमेंट कैसे होगा बच्चे, जो हमारा जो वेलफेयर डेवलप होगा, हमारा स्कूल, हमारा हॉस्पिटल, हमारा रोड, हमारा जो भी नेसेसिटीज है, ठीक है, जो वेलफेयर हमारा डेवलप करे, ठीक है। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या, ग्रोथ, ठीक है, इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या, हमारा इनकम बहुत बढ़ गया है, ठीक है। बढ़ेगा कैसे बच्चों, एक इंसान कमाएगा, ठीक है, कमाएगा, अपनी जरूरतों के हिसाब से पैसा रखेगा और गवर्नमेंट को टैक्स पे करेगा। जब वो गवर्नमेंट को टैक्स पे करेगा तो क्या होगा, हम जब गवर्नमेंट को इनकम देंगे तभी तो नेशनल इनकम बढ़ेगा ना बच्चों, ऐसे बढ़ जाएगा क्या? बिल्कुल नहीं, नेशनल इनकम बढ़ेगा, ठीक है। नेशनल इनकम बढ़ने से क्या होगा, हमारा इकोनॉमिक डेवलप होगा, इकोनॉमिक डेवलप होगा तो क्या होगा, हमारे सोसाइटी में वेलफेयर होगा। ओके, I hope ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छे वे में क्लियर हुई होगी, ठीक है। Micro theory of distribution, distribution क्या, अभी क्या माल बना के हम लोग रख लेने वाले हैं क्या, ठीक है, बेचेंगे नहीं तो चलेगा, बिजनेस चलेगा क्या, इकोनॉमिक चलेगा क्या, नहीं चलेगा। हमें क्या करना पड़ेगा, हम मतलब लोगों की जो वांट्स है उसको सेटिस्फाई करना पड़ेगा। हमने जो प्रोडक्ट जो प्रोड्यूस किया है उसको क्या करना पड़ेगा, एक मतलब कंज्यूमर तक पहुंचाना पड़ेगा। ये थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कहता है, ठीक है। मतलब क्या, theory of income and employment हमें क्या बोलता है, भाई पैसा बढ़ेगा तब तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, पैसा ही नहीं बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा क्या, नहीं। Next point, general price level, ये क्या बोलता है, मार्केट में इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन कभी भी हो सकता है, इसीलिए क्या करना पड़ेगा, वो जो इन्फ्लेशन डिफ्लेशन हो रहा है इसको स्टडी करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें माइक्रो इकोनॉमिक को स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, अब ग्रोथ ऐसे ही हो जाएगा क्या, नहीं, जब नेशनल इनकम बढ़ेगा तब क्या होगा, ग्रोथ होगा, ठीक है। बट नेशनल इनकम के बढ़ने के साथ साथ अगर हमारा वेलफेयर डेवलप होगा उसको क्या बोलेंगे, growth and development. Next point, theory of distribution, ठीक है। अभी हम लोग ने सब कुछ लैंड, लेबर, कैपिटल, अब ऐसे ही थोड़ा ना बिजनेस चलेगा, लैंड तो चाहिए, रोड पे चलते चलते अभी मार्कर बना सकते हैं क्या बच्चे, रोड पे चलते चलते प्रोडक्शन कर सकते हो क्या, नहीं कर सकते। क्या लगेगा, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ये तो लगेगा, ठीक है। क्या एक इंडस्ट्रीज का बच्चों स्टडी कर रहे हैं हम लोग, नहीं, हम लोग बड़े पैमाने पे लार्ज क्वांटिटी पे स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो लार्ज क्वांटिटी पे हमें क्या बोलता है, हमें ये बोलता है कि जो पूरे देश का लैंड, पूरे देश का जितना भी रेंट होगा उसको साथ में स्टडी करेंगे, जितने भी लेबर होंगे उसके वेजेस को साथ में स्टडी करेंगे, जितने भी कैपिटल है उसके जो इंटरेस्ट है उसको साथ में स्टडी करेंगे, जितने प्रॉफिट है उसको लेके साथ में स्टडी करेंगे। इसके लिए हमको हेल्प कौन करता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। I hope कि ये कॉन्सेप्ट बहुत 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 अच्छे वे में क्लियर हुई होगी आपको, ठीक है। Next, features of micro economics, ठीक है। अब कुछ कुछ फीचर्स तो सबके रहते हैं, वैसे ही माइक्रो इकोनॉमिक्स के भी कुछ फीचर्स है, ठीक है। स्टडी ऑफ एग्रीगेट, ये क्या बोलता है, भाई मेरे को पूरे देश को साथ में लेके चलना है, मुझे अकेले चलना है क्या, नहीं, मुझे सब पे नजर फिराना है। मतलब अब तुम लोग गलत मत सोचो यार प्लीज, मैं स्टडी की बात कर रही हूँ, ओके। मतलब क्या, मुझे सारे सब्जेक्ट पे फोकस करना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक्स पे ही फोकस नहीं करना है, मैं सब सब्जेक्ट में बैलेंस बनाऊंगा तब तो मेरे 12th में 90% आएंगे, नहीं तो आएंगे क्या? सिर्फ इकोनॉमिक्स लेके आप चल सकते हो क्या बच्चों? नहीं, सब पे क्या करेगा, सब पे आपको <clears throat> maintain करना पड़ेगा सारे सब्जेक्ट को, उसको क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा। ये क्या बोलता है, जितने भी होल नेशन ऑफ इनकम है उसमें उसको स्टडी करूंगा। भाई मेरे को अकेले नहीं चलना है, मुझे क्या करना है, पूरे नेशनल लेवल पे जितने एग्रीगेट है उसको सबको साथ में लेके चलना है, ठीक है। जितने भी डिमांड है, जितने भी सप्लाई है, जितने भी आउटपुट है, जितने भी इनकम्स है, मुझे सबको साथ में लेके चलना है, मुझे अकेले नहीं चलना, मुझे सबको देखना पड़ेगा भाई, ठीक है। ये क्या बोलता है, स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स, ठीक है। लंपिंग मेथड मतलब क्या, ब्रिंग टुगेदर, किसी भी चीज को फॉर एग्जांपल छोटे छोटे यूनिट्स में डिवाइड किया है, ठीक है, उस सबको साथ में ले आके स्टडी करना is called as lumping method. Lumping method क्या बोलता है कि आप जो आपकी जो इकोनॉमिक है ना अलग अलग कंट्रीज की, भाई मैं इसको अलग अलग करके कितना स्टडी करेगा, कितना स्टेट है इतना स्टडी करेगा तो मेरा कितना टाइम जाएगा, इसीलिए मुझे सबको क्या साथ में ले आके, सबको एकदम साथ में ले आके क्या करना है, उसको स्टडी करना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अब पॉपुलेशन को लेते हैं, ठीक है। अब हर कंट्री के पॉपुलेशन को स्टडी करेंगे तो क्या होगा, माइक्रो इकोनॉमिक्स होगा, ठीक है। बट हर कंट्री के अलग अलग पॉपुलेशन को स्टडी करेंगे कितना टाइम लगेगा रे स्टडी करने के लिए। अब क्या करेंगे हम लोग, ठीक है, तो क्या करेंगे, जितने भी स्टेट के पॉपुलेशन है उसको सबको साथ में ले आके ब्रिंग टुगेदर, मतलब क्या, सबको साथ में ले आके स्टडी करेंगे, is known as micro economics, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स बोलता है इंटरडिपेंडेंस, मतलब क्या, हर जो वेरिएबल है वो क्या है, एक दूसरे से रिलेट करता है, ठीक है। इनकम किस पे, इनकम किसको देंगे हम, एम्प्लॉयमेंट को, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट देंगे तो क्या करेगा वो, इन्वेस्टमेंट करेगा, ठीक है। मतलब क्या, जितने भी माइक्रो इकोनॉमिक्स के वेरिएबल है वो क्या है, एक दूसरे को रिलेट करते हैं, ठीक है। Next point, general equilibrium analyse, मतलब क्या, माइक्रो में हमने क्या पढ़ा था बच्चों, पार्शियल इक्विलिब्रियम, मतलब क्या, एक चीज को लेके स्टडी करेंगे, बट जनरल पे क्या, पूरे होल होल होल, मतलब सबको साथ में लेके चलना है, मुझे अकेले नहीं चलना है भाई, ठीक है। मतलब क्या, अभी एक लड़का रहेगा वो क्या बोलेगा, मुझे सबको देखना है, एक को देख के वैसे कोई सेटिस्फाई नहीं रहता, तुम लोग दूर मत जाओ यार, ठीक है, स्टडी पे फोकस करो, ठीक है। वो क्या बोल रहा है कि मुझे एक को नहीं, मुझे सबको साथ में लेके चलना है, ठीक है, मुझे एक से कुछ नहीं होने वाला, मुझे 4-5 चाहिए, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। इनकम थ्योरी, इनकम थ्योरी क्या, हमारा बिजनेस क्या होता है, फ्लक्चुएट होता रहता है बच्चे, ठीक है। कभी क्या होता है, अप एंड डाउन हमारे बिजनेस में होती रहती है, ठीक है। अब अप एंड डाउन कैसे होती है, इनकम होगी तब तो होगी, ठीक है। हमारा इनकम क्या होता है, हमारा कभी कभी क्या होता है, प्राइस ऑफ कमोडिटी क्या होता है, बढ़ जाती है, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लेशन होता है मार्केट में, ठीक है। हमारा जो इन्फ्लेशन होता है मार्केट में, इन्फ्लेशन डिफ्लेशन दोनों, उसको स्टडी करने का काम कौन करता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स करता है, ठीक है। ये क्या बोलता है, हमारा जो होल इकोनॉमिक्स है, हमारा जो इकोनॉमिक्स है उसका जो इनकम है, उसका जो नेशनल लेवल का इनकम है वो क्या होता है, कभी ऊपर कभी नीचे फ्लक्चुएट होता रहता है। उसको स्टडी करने में हेल्प कौन करता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है।
जनरल प्राइस लेवल, ठीक है। जनरल प्राइस लेवल क्या, किसी भी चीज का प्राइस डिटरमाइन करना बच्चों, ठीक है, फॉर this marker, ठीक है, इस प्रोडक्ट का प्राइस हम कैसे डिटरमाइन करेंगे, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ठीक है। ऐसे ही कुछ भी रख दो क्या लोगे क्या आप लोग बच्चों? नहीं, कोई नहीं लेगा, तो आप लोग कहां से लोगे, ठीक है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पूरा एनालाइज करके उसके बेसिस पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इस प्रोडक्ट का प्राइस फिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। मॉडल ग्रोथ मतलब क्या, मॉडल ग्रोथ क्या, अभी हमारा देखो क्या होता है ना, कोई कोई ऐसी जगह है जहां आज भी डेवलपमेंट नहीं हुई है हमारे इकोनॉमिक्स में, ठीक है, पर उस जगह तक हम पहुंचेंगे कैसे, ठीक है। अब डायरेक्टली मैं ऐसे ही पहुंच जाऊंगी क्या कहीं पे मुंह उठा के? नहीं पहुंच सकती ना, ठीक है। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उस चीज के बारे में मुझे स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल बहुत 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 सारी ऐसी जगह है ना जहां आज भी डेवलपमेंट नहीं पहुंची है, आज भी इलेक्ट्रिसिटी, आज भी पानी, मतलब बहुत सारी ऐसी स्टेट है अभी भी है, ठीक है। भले हम लोग कितने भी एकदम डिजिटल हो गए हैं, कितना भी कुछ भी हो गया, पर ऐसी जगह आज भी है, ठीक है। <clears throat> ऐसी जगह है तो, पर हम उसको एनालाइज करेंगे तभी तो हम उसके लिए कुछ कर पाएंगे। हम उस चीज को एनालाइज ही नहीं करेंगे तो क्या हम उसके लिए कुछ कर पाएंगे क्या बच्चों? नहीं। हम उस चीज को एनालाइज करेंगे, न्यू न्यू पॉलिसीज लाएंगे मार्केट में, उससे क्या होगा, हमारा इकोनॉमिक डेवलप होगा। New new terminologies, new new tools, new new concept, ऐसी चीजें क्या आएगी मार्केट में आएगी, ठीक है। पॉलिसी ओरिएंटेड, पॉलिसी ओरिएंटेड मतलब क्या, हमारा जो इनकम रहेगा, इनकम देखेंगे भाई तभी तो पॉलिसी को ओरिएंट करेंगे, पॉलिसी को प्रमोट करेंगे। अभी डायरेक्टली कुछ भी कर दूं क्या, किसी को भी प्रमोट कर दूं, पॉलिसी चलेगी क्या बच्चों? नहीं। जब हम इनकम को एनालाइज करेंगे उसके बेसिस पे जो न्यू न्यू पॉलिसीज आएगी उसको हमको उसको बढ़ाने का काम कौन करता है, पॉलिसी ओरिएंटेड, ठीक है। इसमें सबसे बेसिक रोल माइक्रो इकोनॉमिक ने बहुत अच्छा प्ले किया है, ठीक है। फिर से एक बार आप लोग की कॉन्सेप्ट क्लियर कर देती हूँ। ओके, स्टडी ऑफ एग्रीगेट, भाई मैं एक लड़की पे फोकस करके मेरा कुछ नहीं होने वाला है, मुझे सब पे करना है, ठीक है। नेक्स्ट लंपिंग मेथड, मुझे एक से कुछ नहीं होने वाला, मुझे सबको साथ में लेके स्टडी करना है, ठीक है। इंटरडिपेंडेंट, सब एक दूसरे से रिलेट करती है। Okay, next general equilibrium analyse, मतलब मुझे सबको साथ में लेके, एक को करना है क्या? नहीं, मुझे सबको करना है, एक को छोड़ के, ठीक है। इनकम थ्योरी, इनकम थ्योरी क्या बोलता है कि मार्केट में कभी भी इन्फ्लेशन हो सकती है, कभी भी डिफ्लेशन हो सकता है, इसीलिए क्या करना हमें, हमको सबसे पहले हमारे नेशनल इनकम को स्टडी करना है, उसके लिए हेल्प कौन करता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। उसके बाद क्या था, हाँ इनकम थ्योरी, इनकम थ्योरी, हाँ फ्लक्चुएटिंग इन the market मैंने आप लोग को बोल दिया है, ठीक है। जनरल प्राइस लेवल मतलब क्या, हमारे एक प्रोडक्ट की प्राइस हम कैसे डिटरमाइन करेंगे वो हमें कौन बताएगा, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। ग्रोथ एंड मॉडल्स मतलब हम अपनी न्यू न्यू पॉलिसीज को कितने बेहतरीन तरीके से डेवलप कर सकते हैं, कितने अच्छे पैमाने पे लेके जा सकते हैं, इसमें हेल्प कौन करेगा, ग्रोथ मॉडल, ठीक है। पॉलिसी ओरिएंटेड, जो नई नई पॉलिसीज मार्केट में आएगी ऐसे ही लाके डाल दो क्या? बिल्कुल नहीं चलेगी। पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इनकम को एनालाइज करना पड़ेगा, उसके बेसिस पे हम लोग की पॉलिसी क्या होगी, अच्छी होगी और हमारा जो एक वेलफेयर अच्छा क्रिएट होगा, ठीक है। I hope आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी। इसी के साथ बढ़ते हैं हम next page, importance of economics, ठीक है। ये कुछ तो इंपॉर्टेंस रही होगी इकोनॉमिक्स के भी, ठीक है, माइक्रो इकोनॉमिक्स, हाँ इकोनॉमिक्स नहीं है, माइक्रो इकोनॉमिक्स की, ठीक है। Functioning of an economic, functioning मतलब क्या, वर्क करना, ठीक है। हमारी इकोनॉमिक कैसे वर्क करेगी, अभी कैसे भी करेगी तो चलेगा क्या, नहीं। अब फॉर एग्जांपल, ठीक है, अभी आपने फोन लिया, आप फोन में देखते हो ना क्या क्या फंक्शन है, कुछ भी देखते हो क्या, नहीं। उसको देखते हो कितना मेगापिक्सल का है, क्या क्या फीचर्स है इसमें, क्या क्या है क्या क्या नहीं है, क्या होता है वो इकोनॉमिक्स होता है। फॉर एग्जाम्पल हमारी इकोनॉमिक्स कहाँ ग्रोथ कर रही है, कहाँ डेवलपमेंट कर रही है और कहाँ नहीं कर रही है, इसका हेल्प कौन करता है, Functioning of economics. Next point, economic fluctuation. Economic fluctuation कब होगा, जब इनकम आएगा मार्केट में, इनकम आएगा तभी तो। जब प्राइस ऑफ कमोडिटी बढ़ जाएगी तब क्या होगा, इन्फ्लेशन होगा, और जब प्राइस ऑफ कमोडिटी कम हो जाएगी तो क्या होगा, डिफ्लेशन होगा, ठीक है। मतलब क्या बच्चों, ये क्या बोल रहा है कि मार्केट में कभी भी इन्फ्लेशन हो सकती है, मार्केट क्या हो रहा है, फ्लक्चुएट हो रहा है, भाई लोग रोको इसको, ठीक है। Next point, national income. National income कैसे पता चलेगा, हम नेशनल लेवल पे जाके जब हम सबका नेशनल इनकम स्टडी करेंगे तब हमें क्या पता चलेगा नेशनल इनकम की लोगों की, हमारी स्टेट की नेशनल इनकम कितनी है, ठीक है। ये क्या है, एक इंपॉर्टेंस है। इनकम डेवलप, सॉरी क्या, इकोनॉमिक डेवलपमेंट। हमारी इकोनॉमिक कैसे डेवलप होगी, पहले पैसा आएगा, ठीक है, उसके बाद क्या होगा, न्यू न्यू पॉलिसीज आएगी, उससे क्या होगा, हमारा इकोनॉमिक डेवलप होगा, ठीक है। Next point, performance of an economic. हमारा इकोनॉमिक्स कैसे परफॉर्मेंस कर रहा है, ठीक है। सारी कंट्रीज एक जैसे परफॉर्मेंस कर रही है क्या बच्चों? बिल्कुल नहीं, सब क्या कर रही है, अलग अलग परफॉर्मेंस कर रही है। फॉर एग्जाम्पल अभी अमेरिका ले लो, इंडिया ले लो या श्रीलंका ले लो, सबसे बेस्ट पे कौन है फाइनेंशियल पोजीशन पे? America, second India, third Sri Lanka, ठीक है। मतलब क्या कि हमारा जो इकोनॉमिक्स है वो फाइनेंशियली कौन से पोजीशन पे है, वो उसका स्टडी कौन करता है, performance of economics, study of micro economic variable. ये क्या बोलता है भाई, मैं सिर्फ और सिर्फ एक वेरिएबल पे फोकस नहीं करूंगा, सिर्फ एक इंसान पे फोकस नहीं करूंगा, मुझे सारे इंसानों पे फोकस करना है, ठीक है, मुझे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं चाहिए, मैं भाई सब पे फोकस करने वाला हूँ, ठीक है। ये क्या बोलता है, मैं एक वेरिएबल पे फोकस नहीं करूंगा, मैं सारे वेरिएबल को साथ में लेके चलूंगा। Next point, level of employment, ठीक है। क्या होगा बच्चों, जब एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तब क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, जब प्रोडक्शन क्या बढ़ेगा तो क्या होगा, सप्लाई बढ़ेगा।
तो क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट्स के मार्केट में डिमांड क्रिएट होगी, इससे क्या होगा, हमारा जो एम्प्लॉयमेंट रहेगा वो क्या होगा, डेवलप रहेगा, ठीक है। I hope कि ये कॉन्सेप्ट जो है वो आपको बहुत अच्छे वे में क्लियर हुई होगी, ठीक है। फिर से मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कुछ इंपॉर्टेंट, ठीक है। फंक्शनिंग ऑफ इकोनॉमिक, हमारा इकोनॉमिक कैसे फंक्शन कर रहा है ये कौन बताएगा हमें, माइक्रो इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक फ्लक्चुएशन कैसे होती है ये हमें कौन बताएगा, माइक्रो इकोनॉमिक। क्यों? क्योंकि ये नेशनल लेवल पे जाके स्टडी कर रहा है। नेशनल इनकम कैसे पता चलेगा, जब हम माइक्रो इकोनॉमिक को स्टडी करेंगे। हमारा इकोनॉमिक कैसे डेवलप कर रहा है, क्यों कर रहा है और किस लिए कर रहा है, ये हमें कौन बताएगा, इंपॉर्टेंस ऑफ इकोनॉमिक्स बताएंगे। हमारी इकोनॉमिक्स मतलब हमारा जो फाइनेंशियल पोजीशन है मार्केट में वो कैसा है वो हमें कौन बताएगा, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। स्टडी ऑफ माइक्रो वेरिएबल, ये क्या बोलता है भाई, मैं सब पे फोकस करने वाला हूँ एक को छोड़ के, ठीक है, मुझे एक से कुछ नहीं होने वाला, मैं सब पे फोकस करूंगा, मैं एक कंट्री को नहीं, मैं सारे कंट्री को साथ में लेके मतलब सारे कंट्री को साथ में लेके स्टडी करूंगा, ठीक है। लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट मतलब क्या, मैं सारे एम्प्लॉयमेंट को लेके स्टडी करूंगा, मेरे को एक एम्प्लॉयमेंट से कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट जो है ये बहुत अच्छे तरीके से समझ आई होगी और इसी के साथ हमारा फर्स्ट चैप्टर खत्म होता है, ठीक है। I hope बच्चों की मैं आप लोगों को जो पढ़ा रही हूँ वो बहुत अच्छे वे में क्लियर हो रही रहेगी, ठीक है। अगर मेरी वीडियोस आप लोगों को अच्छी लग रही है तो लाइक करिए और आप चाहते हैं कि मेरी वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करिए और अपने प्यारे प्यारे दोस्तों को ये बेनिफिट लेने का मौका दीजिए, ठीक है। और कोई भी डाउट हो आप लोग को इस चैप्टर से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। Okay, thank you.